ये आज की नहीं है, ये 97 की ख़वर है, आपको आज पता चलिए ये 97 की खवर कैसे है वो मैं बताता हूँ बार बार आपने कैसेट में सुना होगा और मेरे भाशन में भी सुना होगा ये लहर पेपसी नहीं, जहर पेपसी है वो जो मैं कहता था उसका कुछ आधार था मैंने बार-बार कहा है कि मैं कभी बिना आधार के कुछ कहता ने तो वो आधार क्या था 1997 में हम लोगों के कुछ मित्रों ने दो लेबरेटरीज में पेपसी, कोका कोला, थमसप, लिमका, सिट्रा, मिरिंडा ये सब टेस्ट किया था ये एक यूनिट अगर पेपसी हो एक यूनिट माने 300 मिली लीटर उसको टेस्ट करना हो तो 6 महिना लगता है केमिकल एनलेसिस बहुत मुश्किल प्रोसेस होता है उसमें बहुत समय लगता है हिंदुस्तान में कोई भी लबोरेटरी हो अच्छी से अच्छी लबोरेटरी जिसको एनसी एल पूना कह सकते हैं वहां भी अगर पेपसी का 300 मिली लीटर चेक करना हो तो 6 महिने लग जाएगा और कोगा कोला में भी लगवग 6 महिना लगता 6 महिने के पहले आप रिजल्ट नहीं देख सकते तो 97 में ऐसा हुआ था और उस समय मैंने थोड़ा बंबई और इधर घुमना शुरू किया था पश्छीम भारत दक्षिन में तब ये हुआ था और जिस लेबरेटरी ने सबसे पहले इसको टेस्ट किया था उसकी रिपोर्ट ये है जो आपको उदेभाई दिखा रहे हैं ये उदेभाई को मैंने पिछली बार दिया था कहां दिया था चिन्नई में दिया था मैंने तीर थल्डी में दिया था तो यह तो आज आप अख़वार में पढ़ रहे हैं तीर थल्डी तो मैं 15 दिन पहले में था ना और इनके आँ भी 15-20 दिन पहले था यह रिपोर्ट 97 से मिरे पास है यही रिपोर्ट है जो आज CAC वाले कह रहे हैं इतना ही फरक है कि CAC ने अभी टेस्ट करके रिपोर्ट को फाइनल मने पब्लिश कराया दूर लेबरेट्री ने उसके पहले कर दिया था एक लेबरेट्री एमदाबाद की है दूसरी एक लेबरेट्री है दिल्ली की है तो वो लेबरेट्री की जो रिपोर्ट है वो एक मैगजीन ने बड़े मुश्किल से पब्लिश किया था कोई पब्लिश करने को तयार नहीं था ये एक मैगजीन निकलती है हिंदोस्तान में, बहुत कम बिकती है, 5000 भी सर्कुलेशन नहीं है, मैगजीन का नाम है Consumer Confrontation, एमधाबाद में चपती है, बंबई में चपती है, मुख्य कारियाल है, इनका बंबई है, एमधाबाद इनका एक दूसरा भी आफिस है, तो मुश्किल ये मैगजीन सिर्फ उनी लोगों को भीजी जाती है, जो इस संस्था के डोनर है, या उसको कुछ पैसा वैसा दान करते हैं, बाकी बाजार में नहीं मिलती, स्टॉल पे नहीं बिकती, वगरा वगरा, तो उन्होंने ये प्रिंट किया था, उस समय भी रिपोर्ट यही थी, पेपसी, कोका कोला, थमसफ, लिमका, सिटरा में जो कुछ उन्होंने टेस्ट किया था, उसके दो-तीन मैं आपको वाक के सुना देता हूँ, अनली दो कोलाज हैड़ कैफीन कंटेंट, कैफीन भी है, जो सुनीता नराइन ने टेस्ट नहीं किया है, लेकिन इस एनलिसिस में ऐसी बहुत सारी बाते हैं, जो सुनीता नराइन भी नहीं जानती होगे, शायद क्योंकि उसने ध्यान नहीं दिया उसमें, अनली दो कोलाज हैड़ कैफीन कंटेंट विद रेंजट फ्रॉम 93 तो 111 पीपीम, कैफीन आप जानते हैं एक कैमिकल है, जो एक तरह से नशा लात होता है, काफी में होता है, लेकिन काफी से भी ज़्यादा खतरनाक पेपसी और कोका कॉल्ला में होता है, 111 पीपीम है, और अमेरिका में उसी समय उन्छोंन ने जब टेस्ट करके बताय था, तो अमेरिका में कैफीन का जो परसंटेज था, वो 7.3 पीपीम था, और यहाँ पे 111 PPM था पीपिएम कमाने पर पार्ट मिलियन एक मिलियन में पार्ट पर मिलियन एक मिलियन दस लाग का होता है तो 111 यहां था एक सो ग्यारे यहां था जबकि अमेरिका में 7.3 था तो उस समय कैफीन भी बहुत ज्यादा था उन्होंने बता दिया था इसमें आरसेनिक भी आरसेनिक भी इसमें बहुत है, उन्होंने आरसेनिक भी टेस्ट किया था, कैडमियम टेस्ट किया था उन्होंने, इसमें कैडमियम भी है, जिंक भी है और लेड सबसे ज़्यादा है, आप जानते हैं लेड के बारे में, लेड इतना खतरनाक जहर होता है, दुनिया में सबसे ज्यादा सुरक्षित माना जाता है वो मां का गर्भ होता है लेकिन लेड उसको भी तोड़ने की छमता रखता है किसी बच्चे को मां के गर्भ के अंदर भी रिट कर सकता है लेड़ उसको cerebral palsy में डाल सकता है और कोई भेंकर बीमारी में डाल मांने मां के शरीर में अगर LED गया, तो उसके गर्व में पल रहे बच्चे के शरीर में पहुँचना भी बहुत आसान है, जबकि दूसरे जहर आसानी से नहीं पहुँच पाते, LED को छोड़ कर, तो LED इसमें है, कैड्मियम इसमें है, जिंक इसमें है, कौपर इसमें है, आरसनिक इसमें, इतने सारे क इस्थानिय भाषा में ट्रांसलेट कर लीजे, इस्थानिय भाषा में माने तमिल में कर लीजे, आप कन्नड में कर लीजे, कोई मराठी में कर लेगा, कोई गुजराती में कर लेगा, और इसके आधार पर नया पत्रक बनाईए, अपने जो पुराने पत्रक हैं, पैपसी को आया था calculate, तो Pepsi का, Coca-Cola का pH है 2.4, Pepsi-Cola का है 2.4, Thumbs Up का 2.5, Fenta का 3, Mirinda का 2.8, Gold Spot का 3, Leher 7 Up का 3.3, Citra 3, Team, Leher Team का 2.5 और Limka का 2.7. अभी यह pH का मतलब समझा देता हूँ, पानी जो आप पीते हैं, वो 7 pH का होता है, जिसको सुनीता नराइन ब्लेम कर रही है, के पानी खराब है, पानी 7 pH का होता है, और 7 pH की कोई भी चीज़ पीने लाइक होती है, नॉर्मल होती है, शुद्ध होती है, pH जो है, किसी भी लिक् कितनी है, तो वो pH, percentage of hydrogen उसको करके, शायद आपने 12th में chemistry में थोड़ा बहुत पड़ा होगा, नहीं पड़ा होगा तो मैं बता देता हूँ, उसको ऐसे समझ लीजे, कि कोई भी वस्तू को नापने तॉलने के कुछ unit होते हैं, कुछ एकाई होते हैं, वैसे ही acid को नापने त होगा, पांच होगा, चार होगा, तीन होगा, दो होगा, जितना कम होता जाएगा, एसे बढ़ता जाएगा, साथ के उपर जितना है, वो सब बेस होता है, चार होता है, तो साथ के उपर भी पीने के काम का नहीं, साथ के नीचे भी पीने का काम का नहीं, एसे डिटी अगर बढ़ाएगा तो ऐसे डो जाएगा च्छार से दूसरे प्राबलम होते हैं शरीर में तो इसका जो पी-एच है वो 2.4 है और लगबग इतना ही पी-एच उसका है फिनाईल का जो हरशद भाई बना के दिखा रहे हैं आपको आज सवेरे आपने फिनाईल बना के देखा तो फि फिनाईल का लगबग 2.8 होता है तो पेपसी, कोकाड, लहर टीम, थमसा, प्लिमका, सिट्रा उनका क्वालिटी, फिनाईल, हार्पिक, इनी के बरावर का है तो वो बार-बार में कहता न थंडा मतलब टॉइलेट क्लीनर अब आज का अखवार के रहा थंडा मतलब पेस्टि साइड प्लस टॉइलेट क्लीनर, अब ये बात आप अपने उसमें डालिए, पेपर में डालिए, इस तरह का, तो इसमें ये रिपोर्ट छाप दीजे, ये रिपोर्ट पूरे एक वो है, कॉलम में बनी हुई है, इसको एस इट इस ले लीजे, बस इसमें हिंदी करिए, कही गुजराती करिए, कहीं मराटी करिए, वो इसको छाप दीजे आप, ये कॉपी हम फोटो कॉपी कराके, शाम तक आपको दे देंगे, या कल दिलवा देंगे, आपके बास कितनी कॉपी है, नो है, तो राज्जी के हिसाब से दे दीजे, फिर भी 100 कॉपी करा ले, चल ये ठी कल तक और करा देंगे, कंजूमर प्रोटेक्शन, वो उसकी जरूरत नहीं है, किताब का नाम देने की जरूरत नहीं है, ये नहीं नहीं, उसमें प्रॉबलम दूसरी है, किताब बाला कल को मुकर गया, तो आप फस जाएंगे, तो इसमें बिलकुल इसकी किताब का नाम देन की कोई जरूरत नहीं है आप सीधे कहिए कि ये लिबरेटरी टेस्ट की रिपोर्ट है लिबरेटरी का नाम इसमें है जब रिपोर्ट पढ़ेंगे तो उसमें नाम तो लिबरेटरी टेस्ट की रिपोर्ट है लिबरेटरी का नाम भी अब देने की जरूरत नहीं है अब sugar percentage का दिया हुआ है, calories का दिया हुआ है, इसमें benzoic acid किसमें कितना है उसका दिया हुआ है, details सारा है, heavy metals कितने हैं, दूसरे इसके parameters हैं, वो सब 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 है, प्लस ये आज की report है, आज की जो report है, उसमें जो उन्होंने बताया है test करके, कि Pepsi, Coca, Thumbs Up, ये 12 तरह के brand name उन्होंने test किये, जिसमें DDT भी है, DDT, DDT है, 15 times जादा है, जो permissible limit है हिंदोस्तान में उससे, तो DDT है, DDT को भारत सरकार ने बंद कर दिया है, नाली के सामने भी नहीं छिलक सकते अभी आप, DDT, वो DDT जिसको आप अपने घर में कीचड़ पे भी नहीं डाल सकते, नाली के सामने भी नहीं छुलक सकते, मच्छर मारने में भी काम नहीं ला सकते, वो DDT पेपसी कोला में है, वो कोका कोला में है, और वो जो limit होनी चाहिए, उससे 15 गुना जादा है, यह मैं अभी इसके बारे में हम सुनिता नराइन की रिपोर्ट मंगा लेंगे, तो यह प्रश्न का हल हो जाएगा, कि यह पानी से आया है या इनोंने मिलाया है, है कि अमेरिका में कोई भी पेपसी कोक का, अगर हम माने यूनिट लें, तो उसमें कोई पेस्ट्रिसाइड नहीं होता, जीरो, हिंदुस्तान में है, उससे 15 गुना जादा DDT है, 21 गुना जादा क्लोरो फिरोस है, वहाँ बिलकुल नहीं, जीरो है, नहीं नहीं, वो तो उनके अहां जो स्टेंडर्ड है, उस स्टेंडर्ड से हमारे यां पंदर गुना जादा है, तो वो DDT है, फिर कलोरो फिलोस है, फिर मेलाथियोन है, और मेलाथियोन जो है, 42 गुना जादा है, 42 टाइम्स जादा है, फिर उसके बाद मेलाथियोन के बाद लिंडेन, जो हाई हाँ, सबसे जादा डेंजरस, लिंडेन, वो 87 गुना जादा है, 87 टाइम्स, फिर उन्होंने एक-एक उसमें बताया है, कि जैसे लेमन में लिंडेन 70 गुना जादा है, कोका कोला में 45 गुना जादा है, फेंटा में 43 गुना जादा है, पेपसी में 37 गुना जादा है, सेवन अप में 33 गुना जादा है, ब्लू पेपसी में 20 गुना जादा है, माउंटे ग्णिन डिू अभी एक नया आया, उसमें 28 गुना जादा है, थमसप में 22 गुना जादा है, डाइट पेपसी में 14 गुना जादा है, वो स्प्राइट में 11 गुना जादा है. तो रिपोर्ट का ये हिस्सा एक जो अभी आया फिर 97 की रिपोर्ट का एक हिस्सा जिसमें इनोंने ये टेस्ट नहीं किया आर्सेनिक इनोंने नहीं बताया लेड इनोंने नहीं बताया और जिंक इनोंने नहीं बताया और जिंक इनोंने नहीं बताया और जिंक इनोंने नहीं कि आओ उसमें से लिख दीज़े ओ सुनील आगीवाल जी आपके पास है कोई सेंपुल जो आपने लिखा था ये पेपसी कोप के बारे में समवेदना में है अच्छा वो बार्क वाली रिपोर्ट है क्या समवेदना में भावा एटोमिक रिसर्च सेंट है जरा निकालो ये साइन्टिस्ट ने परसनल इंट्रेस्ट लेके जो चेक किया पेपसी कोप का वो रिपोर्ट भी इसमें है तो वो रिपोर्ट में इस रिपोर्ट में जो भावा एटोमिक रिसर्च सेंटर के साइन्टिस्ट ने जो पाया है हाइड्रोक्सी मिथाइल हाइड्रोक्सी मिथाइल एक केमिकल है उसकी मात्रा उन्होंने पाता है जो इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं बावा एटोमिक रिसर्च सेंटर के साइंटिस्ट ने एक तीसरे केमिकल का प्रेजन्स इसमें बताया जो 97 के रिपोर्ट में भी नहीं है और ये लास्ट डे रिपोर्ट में भी नहीं है वो इसमें है अपने सम्वेदना में पेज नंबर 133 पे तो वो भी ले लीजे और ये hydroxy methyl जो होता है chemical उससे क्या-क्या problems है वो भी उसने बताया है ये neurotoxic है, genotoxic है, cytotoxic है, तीनों माने neurotoxic होने का माने आपके दिमाग को, आपके nervous system को, आपके brain को पूरी तरह से damage करने की छमता रखने वाला कोई chemical इसी तरह से genotoxic, आपके genetic material को खतम कर देने की छमता रखने वाला कोई भी chemical अब आप सुचिए, इससे ज़्यादा खतरनाक जहर क्या होगा आपका genetic material damage कर दे, कोई chemical जिसके बाद तो कोई chance नहीं है आपका neurotoxicity है तो चलो उसको दूर करने के लिए आप कुछ कर सकते हैं लेकिन अगर आप ये genetic material गया आपका फिर तो आप क्या कर सकते हैं हाँ, नपुन सकता आ सकती है, हाँ, चाइल्ड आपके अगर बच्चे पैदा होते हैं वो defective होंगे बोलेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं, बात नहीं करेंगे, विचित्र विचित्र किसम की बीमारें तो इतने खराब chemicals जो हैं और वो scientist ने का कि it is very horrible उसका जो sentence है, रिपोर्ट में ही लिखा, it is very horrible जिसने टेस्टिंग किया है भावा अटोमिक रिसर्ट सेंटर में ये डेट है, उसने 25 अगस 2001 24 अगस 2001 को ये रिपोर्ट रिलीज हुआ है और 25 अगस 2001 को ये हिंदुस्तान के सभी newspaper ने पब्लिश किया है Times of India, Economic Times, Deacon Herald, Hindu वगरा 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 तो 25 अगस्त का अगर 2001 25 अगस्त का कोई भी national newspaper मिल जाए डिटेल रिपोर्टें नहीं मिले तो यहां से लेंगे सम्वेदना में ये है तो इस में से ये लेकर, ये रिपोर्ट में से आप ले लीजे इसको थोड़ा हिंदी करना पड़ेगा किसी को किसी को गुजराती करना पड़ेगा किसी को उसका मराठी, किसी को कंड़, किसी को तमिल, किसी को तेल लेकिन होना चाहिए ये सब local languages वो हम कर देंगे, लेकिन भेजने से अच्छा ये है कि समवेदना सब के पास है ना ये नहीं है तो ये ले लो आप, यहां रखवा देते हैं, ये आप ले लो ये इसलिए भी है हाँ अच्छा उसके बाद ये जो पेपसी को का पी-एच वैल्यू का है वो इसमें भी है ये जो पी-एच वैल्यू का है ना, वो इसमें भी ये 2.48 पेपसी का है, कोका कोला का 2.42 है, थमसप का 2.41 है, लिमका का 2.80 है, तो इसमें 4 का है, तो ये आप ले लिजे समवेदना का एक एक अंकी है आपके लिए बहुत अभी महत्वपूर्ण हो जाएगा ये रखिए आप इसको क्योंकि अब आपको 25 अगस्त का 2001 का निउस पेपर मिल जाए तो अच्छा, अब नहीं मिलेगा तो ये तो है ना अपने पास अपने निउस पेपर को अपने घर में, मौले में कहिए कि कॉपी रिजर्व रखें क्योंकि ये निउस सभी जगे आई है ये तमिल निउस पेपर में भी है कंड़ में भी है, पूरे देश में है ताइमस ओफ इंडिया सब में है तो गुजराती में भी है तो और ये पुरानी निउस जो है वो ये है, 97 की तो 97 वाली हम फोटो कॉपी करवा रहे है इसकी पचासे कॉपी बनवा के आप सबको कल मिल जाएगा तो ये पुराना रिपोर्ट प्लस समवेदना रिपोर्ट प्लस ये आज का ये तीनों को मिक्स करके चीज हाईलाइट करनी है वो आप इनसे पूछिए हमारे ये जो मित्र हैं, अभे परताफ हैं ये संथ समीर है जिनको निउस लिखना आता है जिनको एडिन्ट करना आता है कौन सा हिस्सा है जिसको हाईलाइट किया जाएगा वो आप इनसे सीख लीजे फिर आप अपने अपने हिसाब से बनाइए मैं कोई मॉडल बना के नहीं देना चाहता क्योंकि ये आपके लिए एक तरह का होमवर्क भी होगा अगर हमने बना दिया तो आप कुछ एकसरसाइज ही नहीं करेंगे आपका दिमाग भी नहीं चलेगा तो आप इनसे इतना हिंट ले लीजे कि जब ऐसी कोई रिपोर्ट बनाई जाती है जो highly sensitive होती है उसमें कौन सा हिस्सा होता है जो highlight किया जाता है वो आपको बता देंगे newspaper के हिसाब से भी आम आदमी के हिसाब से दोनों का ध्यान रखेंगे नियूस पेपर के हिसाब से आम आदमी के हिसाब से जो हाईलाइट करने वाला हिस्सा है वो सबसे पहले आता है और वो उसमें हाईलाइट करने का यही है अब जैसे अंग्रेजी में बनाएंगे तो यह नियूरो टॉक्सिक है जेनो टॉक्सिक है, साइटो टॉक्सिक है ये शब्द है ना ये पहले आ जाएंगे फिर उनका इफेक्ट क्या होता है वो नेक्स आम में आ जाएगा फिर वो क्यों है नियूरो टॉक्सिक क्यों है साइटो टॉक्सिक, क्यों है जेनो टॉक्सिक तो ये chemical के presence के कारण है फिर वो chemical का क्या problem है ऐसे करकर के वो बढ़ता जाए फिर last में वो पूरा list आ जाएगा कि देखो ये है हम नहीं कहते लेबरेटरी ये कहती है हम नहीं कहते भावा एटोमिक research center ये कहता है भावा एटोमिक research center ने तो official report रिलीज किया था जो आसानी से कोई करता नहीं तो ये तीनों report को मिला कर फिर चार पन्ने का नया pamphlet बनाईए उस pamphlet के हिसाब से फिर आप इसको large skill distribution शुरू करिए अब उसके आधार पे आप कारिकरम टे कर लीजे schools में जाना colleges में जाना मंदिरों में जाना मठों में जाना कोई सभा हो रही है सभा में जाना जहां भी जाना है station पे जाना कहीं भी जाना pamphlet देना एक बातें करना लोगों से भाशन देना दो और इसमें सबसे अच्छा एक तीसरा तरीका में बताता हूँ अपनी हर एक लोकल इकाई में कहीं न कहीं कोई न कोई डॉक्टर तो है अपने पास उसको ले जाएए साथ वो समझाएगा ये निरो टॉक्टिक क्या होता है आपको थोड़ा सा जीव लड़ खड़ाएगी बोलने में लेकिन वो आसानी से बताएगा ये निरो टॉक्टिक क्या है साइटो टॉक्सिक क्या है जेनो टॉक्टिक क्या है तो इस तरह से हर एक जगे तो डॉक्टर्स हैं अपने पास ये तो सौभागे है अच्छा ही है कि हर जगे एकाई में कोई ना कोई एक दो डॉक्टर इंवॉल्व हैं, उनको साथ लेके स्कूल्स में, कॉलेजिस में जाके, एक आदा घंटे का, पौना घंटे का बात कराके, और वो बात को फिर आगे कैमपेन में बदलवाके, अब लोटते ही अगर आप ये करना चाहते है कि कोई रैली निकालना है तो रैली निकालिए, प्रदर्शन करना है प्रदर्शन करिए, पेपसी कोक का अगर आपको पुतला जलाना है तो पुतला जलाईए, साथ में सचिन तेंदुलकर का भी जलाईए, अमिताब बच्चन का भी जलाईए, और एक ऐसा अभिहान चलाई कि यह तेंदुलकर हमिताब बच्चन के पुतले पे मास केमपेंग करिए थूकने का इस पिटिंग हाँ ऐसा करिए इसका हाँ सचिन तेंदुलकर का एक बड़ा फोटोग्राफ एक तरह हमिताब बच्चन का और लोगों को कहिए कि थूको इस पे आके हाँ नियूज वैलिव तो उसी की है हाँ जहर बेचने वाले हिंदुस्तान के लोगों को मारने वाले आने वाली प्यूडी को नपुनसक बनाने वाले आने वाली प्यूडी को हिंदुस्तान को नकामी बनाने वाले अमिताब बच्चन, आमिर खान, सल्मान खान, शारुक खान, इन सब के लगाईए पोस्ट है और अपील करिये लोगों से एक दिन पहले कि हम ऐसा अभियान करने वाले हैं मास केमपेन होगा, दिन बर में दस वीस हजार लोग थूक के चले जाएं यह जो है ना, यह ख़बर अमेरिका तक पहुँच जाएगी और इसका महत तो बहुत है हिंदुस्तान में तो किसी के मुँपे थूक दिया आपने है इससे ज़्यादा बेजज़ती कुछ होती होती नहीं आपने किसी को पीटा उससे भी ज़्यादा थूक दिया उसके मुँद और थूको अभियान फिर दूसरा, एक अभियान यह हुआ दूसरा अभियान उसका जिनोंने लाइसेंस दिया हिंदुस्तान में पेपसी कोला कंपनी को जिस नेता ने लाइसेंस दिया जिस नेता ने पेपसी कोका कोला को टेक्स हॉलिडे दिया, जैसे करनाटक का SM कृष्णा, जबसे SM कृष्णा चीफ मिनिस्टर है, पूरे करनाटक में पेपसी कोक को टोटल टेक्स फ्री है, कोई टेक्स ही ने, धिग्विजय सिंग ने मद्धि प्रदेश में किया, चलिए एक दिन ते कर लिजे, 15 अगस्त, हाँ ठीक है, 15 अगस्त, 15 अगस्त को मास केमपेन होगा, सब अपने आंदोलन के कारिकरता, हाँ, हाँ, तो न्यूज मुश्किन, अच्छा, 14 कर लें, जो है, इसमें ज़्यादा बहस करने की जरूरत नहीं है, वैसे तो अच्छा होता, 9 अगस्त को होता, लेकिन चुकि 9 अगस्त, यहाँ पर हम सब रहेंगे, 9 अगस्त की शाम को यहाँ से रवाना होंगे, 9 अगस्त, भारत छोड़ो दिवस है, हम सब को याद है, 9 अगस्त, 1942, तो 9 अगस्त को होता, तो बहुत अच्छा होता, अब 9 अगस्त को अगर कहीं हो सकता है, तो नागपूर वाले कर सकते, 9 अगस्त को, हाँ, नागपूर करना ज्यादा अच्छा है, नागपूर इसलिए अच्छा है, कि मीडिया सबसे ज्यादा नागपूर में है, नागपूर कारिकरताओं को आप सूचना दीजिए, कि 9 अगस्त को थूको अभियान, पैपसी कोला पर थूको, सचिन तेंदुलकर पर थूको, अमिताब बच्चन पर थूको, ये जो है ना इसका एक तो ये एक एक तो भारती अभियान है पूरी तरह से, इसमें वेस्टरन कुछ भी नहीं है, हिंदुस्तान में किसी की बेज़ज़़दी करना तो उसके मूँ पर थूक दिया, मौावरा आना कि मैं तो उसके मूँ पर थूक के आया, माने मैंने उसकी बेज़दी कर दिया तो अभी ये बेज़दी करना ही है अपने को और इन लोगों की जिन्होंने पेपसी कोक का प्रचार किया जिन्होंने पेपसी कोक को लाइसेंस दिया और जिन्होंने पेपसी कोक को हिंदुस्तान में बढ़ाने का या distribution में मदद करने का काम है तो अब आप देख लो कि कौन-कौन जाहिरात करता नागपुर वालों को थोड़ी तैयारी करनी पड़ेगी कहीं से पैतेंदुलकर का फोटो लाना कहीं से अमिताब बच्चन का लाना पोस्टर लाना, मार्केट से खरीदना आप आज फोन कर दो और उसके साथ-साथ वो पॉलिटीशियन्स का जिनों ने इस देश में पैप्सी को लाइज वो सेकंड फेज में रखो, फस्ट फेज में ये करो हाँ, इसका इंपेक्ट थोड़ा जादा होगा इसको फस्ट फेज में करो और इसमें ऐसा एक डेट देदे कि 9 अगस्त से लेकर 15 अगस्त तक एक हफ़ते आजादी बचाओ आंदोलन पूरे देश में ये अभिहान चलाएगा हाँ तो ठीक है तो आज ये तै करते हैं कि 9 अगस्त से 15 अगस्त या जादा करना है यहां से शुरू हो गया उसके बाद अपने अपने घर जाके हाँ वो ठीक है नहीं मैं ये कह रहा हूँ कि 9 से लेके 15 अगस्त का पूरा एक सप्ता हम ऐसा चलाएंगे जिसको जिस दिन सुविदा है वो कर ले अपने ठीक है इसको चाहें तो 21 अगस्त भी कर सकते नहीं तो ऐसा करें 9 अगस्ते 21 अगस्त पूरा कर लें एक पकवाड़ा एक 15 दिन का पकवाड़ा पेपसी कोक बहिशकार का 15 दिन का उसमें आपको अपनी अपनी थोड़ी छूट भी रहेगी किसी ने 9 अगस्त को कर लिया कोई 10 को करेगा कोई 12 को कोई 15 को कोई 17 को कोई 21 को ऐसा हो जाएगा हाँ अब बोलिए क्योंकि हमको सपोर्टर्स नहीं मिलेगा अच्छा इस पर उनका सुझाओ है हम सोच है लेकिन पहला मेरा ये मानना है कि 9 अगस्त से 21 अगस्त हमारा ये कैम्पेंच चलेगा जिसमें पेपसी कोक के प्रमोटर्स को चौराहे पर हम बेज़दी करेंगे बेज़दी करने के लिए प्रतीक रूप में उनके पोस्टर पे थूकने का वियान और इसमें समाज को अपील करेंगे आप आओ हम तो करने ही वाले हैं दूसरे लोग भी आएं और पूरा दिन बर चले कहीं एक चौराहे पर कहीं दूसरे पर कहीं तीसरे पर कहीं चौथे पर एक और उस समय जो भी थूकने आ रहा है उसको वो एक पत्रक जो अभी बन गया है माने आप आठ दिन में तो पत्रक छपाई लेंगे ऐसा मैं मानता हूँ तो आठ एक दिन में पत्रक आप छपा लेंगे पत्रक आपका छप गया तो हर एक आने वाले को आपने पत्रक दिया उसको वैसे थोड़ी जानकरी तो होई गई है थोड़ी और जादा पत्रक से हो जाएगी फिर 21 अगस्त के बाद वो ही पत्रक लेके आप ऐसा भी करिए कि 21 अगस्त तक कुछ स्कूल कॉलेजों में संपर्क करके बच्चों को भी बुलाईए इस अभिहान के लिए तुम भी आओ ठूकने के लिए कुछ विद्यारती आ गए कुछ अध्यापक आ गए कुछ किसान आ गए कुछ मजदूर आ गए हाँ हाँ वहाँ कर सकते कर सकते तो चलिए यह हो गया फाइनल हो गया अब इसमें मेरा एक ही निवेदन है कि आपको जबी भी थोड़ा समय खाली मिले अभी आज देखिए कभी खाली मिलता है तो आप यह अभेप्रताफ संसमीर के साथ बैठ कर क्या चीज हाइलाइट होगी इसमें उसको नोट करके यह रिपोर्ट की कॉपी आपको मिल जाएगी यह तो समवेदना का अंक तो आप ले लेंगे और जो आज की वो है जो निउस पेपर में प्रिंट हुआ वो सब आप अपने घर जाएंगे तो आज का अखवार सबको मिली जाएगा तो इस तरीके से वैसे एक दो अखवार मैंने मंगाया है जिसमें डेटेल आया होगा ये तो जैसे ही वो मिल जाएगा वो हम करेंगे और एक आखरी कोशिश हम ये करेंगे हफते बर के अंदर CSE की रिपोर्ट हमारे हाथ में आ जाएगी Center for Science and Environment जहां पर ये टेस्टिंग हुआ है उनकी रिपोर्ट शायद हफते बर में हमारे हाथ में आ जाएगी तो वो रिपोर्ट की कॉपी भी हम आपको बेजने की कोशिश करेंगे लेकिन वो रिपोर्ट आए उसके बाद हम प्रिंट करें इसका इंतिजार नहीं करना आपके पास जो है material है वो बहुत substantial है 97 की रिपोर्ट बहुत detailed रिपोर्ट है उसके पहले बार्क की रिपोर्ट ये अगस्ट 25 2001 ये काफी detailed रिपोर्ट है और प्लस आज की रिपोर्ट ये तीन sufficient आर्सेनिक उन्होंने बता है थ्री आर्सेनिक निल है इसमें लेकिन सब में निल नहीं है कुछ में है पेपसी में है थमसप में निल है फेंटा में है किसी में निल है अलग-अलग में है कैडमियम का भी ऐसे है और detail है आप देखना इसमें और इसमें देखिए एक ये रिपोर्ट तो मैं बारबार पढ़ चुका हूँ आप इसको ध्यान से पढ़ेंगे इसमें एडिट करने लाई कुछ नहीं है ये रिपोर्ट इतने कम शब्दों में लिखी गई है एडिट करने लाई कुछ नहीं है सरल अंग्रेजी है आप बहुत आसानी से इसको ट्रांसलेट कर पाएंगे और उसके बाद इंटर्व्यू लिया था ये मेगजीन वालों तो उन्होंने भी वही जवाब दिया जो आज है उन्होंने काई भई अमेरिका में भी है यहां भी थोड़ा है अब भारत इनोंने तो ये काई कि भारत सरकार में कोई स्टेंडर्ड नहीं बनाया तो हम क्या करें अमेरिका में तो standard है कि 5.8 से नीचे pH हो नहीं सकता यहां ऐसा कोई BIS standard नहीं है तो उन्होंने excuse किया आपने आपको तो यह last paragraph आप छोड़ देना और बाकी इसमें से सब ले लेना कुछ-कुछ इसमें चीज़ें लगेंगी जो आपको समझ में ना है उसको हार पर देखिए एक अजार ग्राम एक अजारवा हिसा एक ग्राम और एक ग्राम का एक अजारवा हिसा एक मिलिग्राम याने एक किलोग्राम में दस लाक मिलिग्राम होता है तो एक किलोग्राम में से अगर सो मिलिग्राम हुआ तो सो पार्ट्स पर मिलियन हुआ 100 ppm तो अगर कोई बोलता है कि 40 ppm है तो उसका मतलब यह 1 kg में से 40 mg 1 kg में से 40 mg तो 40 ppm हो गया अभी यह सब जो रिसर्च किया है सुनीता नराइन जो CSC का है उसका आप वेबसाइट में भी ले सकते हैं उसका वेबसाइट का एडरस है CSE India dot O-R-G CSE I-N-D-I-A CSE India dot O-R-G CSE मने सेंटर पर साइंस and Environment CSE India dot O-R-G आवर CSE India dot O-R-G यह जो साइंस and environment जो समसा है वे एक मैगजन चलाता है उसका नाम है Down to Earth तो उसमें 21st July 2001 का एक Down to Earth में एक फोटो भी आया है जो Pepsi Coke का बॉतलाओं को क्रेन की साहता में यह कीचर आप अंग्रेजी में बॉल आप अंग्रेजी में बॉल गार्बेज मेरे पास वह तस्वीर है वह कंप्यूटर में भी है अगर आपको वह तस्वीर चाहिए तो आप अपने email address दिया तो मैं आपको email address में मैं उसको बेज देता हम अब एक report आया था 21st May 2002 Times of India में उसका विशह है कि American schools banish coke अमेरिका में बहुत schools में बंद हो गया Pepsi Coke तो उसका रिपोर्ट है universities में कई जगे बेहन हो गया तो उसका रिपोर्ट है जो ये बार्ट का रिपोर्ट है उसके साथ अगर ये भी आप जराक्स करके आप जब schools में या colleges में जाते हैं तो आप उसको refer करते हुए आप कह सकते हैं कि देखिए अमेरिका में इसका बेहन हुआ है आप इक किजिए date 21.05.2002 Times of India 21.05.2002 उसका मेरे पास जराक्स है ये तो निउस पेपर में सभी में है ये अमेरिका का जो रिपोर्ट है हाँ कि अमेरिका में कैलिफोर्निया उनिवर्सिटी के कैंटीन में बेहन हुआ है मेरे पे नहीं है उसका जराक्स है मेरे इमेर अड्रस है हेड़ोनिक स्केलिंग टेस्ट एक बहुत कॉम्प्लिकेटिड टेस्ट होता है जिसमें 8-10 महीने लग जाते है 300 मिली ग्राम को टेस्ट करने में ये सिर्फ यूरोप और अमेरिका में ही होता है जादा तर लेकिन अब ये हिंदुस्तान में भी होने लगा इसकी फैसिलिटीज यहां भी अविलेबल है तो ये लेटेस्ट टेस्ट यही होता है ये जो कार्बोनेटिड वाटर होते हैं माने पेपसी को इनको टेस्ट करने के लिए यूरोप में जो यूज किया जाता है वो यही टेस्ट है Hedonic Scaling Test कहते तो Hedonic Test Scaling Report के अनुसार उसमें कहीं Bracket में लिख देना तो कोई ज Áदा पढ़े लिखे व्यक्ती के हाथ में जाएगा ना कोई Scientist के हाथ में गया तो उसके लिए और भी अच्छा हो जाएगा हedonic scaling test इसमें है आप जब इस report को पढ़ेंगे तो इन last page पर है, last page के front में, वो ज़रा ध्यान रखना, बस इतना ही है, भले bracket में कहीं डाल देना, यह सब लिख दिया, उसके नीचे एक bracket में लिख देना कि यह सारा report जो है, hedonic test scaling है, माने यह test किया, hedonic test, उसका जो scale होता, उस पर यह बनाया report है, और हिंदुस्तान दुनिया में सब जगे यही आजकल चलता है, एवडिये, ने एवडिये वाले कर सकते हैं, बशरती की government उनको कहे तो, एवडिये क्या है कि वो तो government organization है, वो जब तक सरकार आदेश नहीं देती, तब तक वो कुछ चुछ, हाँ, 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 तो इसलिए देखिए यह पैपसी कोक वाले चाला की यही करेंगे, कि आपने पता नहीं किसी scale पर टेस्ट किया, हमें क्या मालूम, हिंदुस्तान में तो कुछ भी होता रहता है, तो इसलिए आप जब mention करें इस बात को, तो यह जरूरी है, इसको रेखानकित कर दें, ब्रैकेट में डाल दें, कि यह किस scale का टेस्ट है, यह scale का टेस्ट है, तो वो एकदम निरुत्तर होंगे, एक, और मैं आपको एक लेटर भी दे दूँगा, पैपसी चीफ का एक लेटर है, जिसमें उसने यह स्वीकार किया है, यह सब, हाँ, पैपसी के चीफ एक्सक्यूटिव आफीसर ने स्वीकार किया है, उसको एमेल किया था, उसने वापस एमेल करके स्वीकार किया, और उसने यह भी कहा कि मैं नहीं पीता, पैपसी में काम करने वाला कोई आफीसर पैपसी नहीं पीता, कोका कोला में काम करने वाला कोई कोका क पूला नहीं पीता, ये उनको ऊपर से इंस्ट्रक्शन्स होते हैं, क्योंकि उनको मालूम है कि ये कितना जहरीला है, तो वो रिपोर्ट भी हम आपको किसी स्टेज में दे देंगे, वो मेरे पास था, मैंने किसी को दे दिया, याद नहीं आ रहा है, इमेल कराये था मैंने, प पीते हैं, मैंने पीता, नहीं वो तो खिर बात की वात है, अभी ये तो सरकार करेगी, आज की अच्छी ख़बर ये है, कि आज लोकसभा, राजसभा, दोनों की केंटीन में पेपसी, कोका कोला टोटली बेन हो गया है, रेल मंत्राले ने पहले ही बेन कर दिया था इसको, ड अभी मिनिस्ट्री के कैंटीन में पेपसी कोक बेन हो जाए, है, चलिए, अब ये ये विशे को हम पूरा करें, अब उसके आगे, हाँ, आप तुछ, आप सभी को मालम होंगा, कि आज से करीब करें, मेरे खाल से दो साल पहले, यूरोप के जो दो दोश्यों भी इसके उपर बेन लगा था, सभी पेपर में आया था, हाँ, फ्रांस और कोई, ब्राजिल, ने ब्राजिल, यूरोप के थे दो दोश्यों, बेल्जियम, बेल्जियम में आया था, और वो सभी निस पेपर में आया था, अगर वो कहीं से इसकी क्यों बंद किया गया था, वहां की, और कोक के पेप्सी और कोप कोई बन किया गया था वहाँ पर तो वह अगर कहीं से मिलती होंगे इसकी रिपोर्ट किूँ कि इस वज़े से बहां बन किया गया तो जड़ा सको सपोर्ट हो जाएंगा और दुसरा यह जो वे जो अपने क्रफिता है तह आपको इंदी भी मिल जाए कोशिश करेंगे परसों तक आप तो हैं यहां पर नौ को जाएंगे तो आज ही हम रात को बैठ कर इसको अंग्रेजी से हिंदी करा देंगे और हिंदी होने के बाद आपको नौतारीक की सवेरे तक ये मिल जाए लेकिन ये इंग्लिश भी रखिए हिंदी तो मिली जाएगा और लोकल लेंग्वेज में आपको करना है अपने अपने गाओं में मराठी में गुजराती कंणर तमिल तेलगू जो भी है उडिया है तो उडिया हाँ और ये ये इसमें नहीं हो सकता इसमें प्रॉब्लम क्या है मैंने आप से एक बात कही अभी तक भारत सरकार ने कोई इसका स्टेंडर्ड ही नहीं बनाया B.I.S. जो स्टेंडर्ड होता ना Bureau of Indian स्टेंडर्ड वो नहीं बनाया लेकिन टूथपेस्ट के लिए बना हुआ है टूथपेस्ट के लिए B.I.S. स्टेंडर्ड है Bureau of Indian स्टेंडर्ड है उसका एक मानक है टूथपेस्ट का भारत में उसकी हैं या तो वो कोई law को violate कर रहे हैं या तो वो standard या specification है उसके विरुद्ध काम कर रहे हैं तो अब चूंकि BAS standard नहीं बनाया अभी तक सरकार ने FDA भी ढीला है क्योंकि सरकार इनके favor की है इसलिए नहीं बनाया आज तक तो इसलिए ये कोट में जाना इसके लिए मुश्किल है लेकिन इसके लिए अभी अपने पास जो सबसे बड़ा काम है वो इन्हों ने किया है ये रिपोर्ट जो है लिबरेटरी टेस्ट रिपोर्ट कीजे जनता की अदालत में लड़िए आफ इस रड़ाई को हाँ इनके खिलाफ हो सकता अब इनके खिलाफ केस हो जाएगा अमिताब बच्चन के खिलाफ तेंदुलकर के खिलाफ आमिर खान के खिलाफ इनके इनको कोट में घसीता जा सकता है तो इनको इनके खिलाफ जरूर कराईंगे इनके खिलाफ होगा क्योंकि ये जो पब्लिक हेल्ट के लिए बुरा है उसका प्रमोशन इनों ने किया और पूरे इसके मानकों को तोड़कर किया, इनके खिलाफ हो जाएगा, उसके लिए देखेंगे क्या बनता है, नहीं कोट में इसमें, कोट इसमें क्या करेगा, कोट इसमें भारत सरकार को ओर्डर दे देगा, कि भाई आप BIA स्टेंडर्ड बना दो, वो बनाएंगे, ठीक है, इतने ही कर सकता है, कोट थोड़ा फटकार लगा देगा, हाँ, वो कर सकते हैं, लेकिन मैं ये मानता हूँ कि अभी जो अपने को ततकाल करना वो ये, कोट में क्या करना है, अमिताब बच्चन के खिलाफ सूट फाइल करना, वो हम लोग देख लेंगे, अपने जो वकील मित्र हैं, उनके साथ बैठ के तै कर ले, पबलिक, पबलिक केंपेन अपने को क्या करना है, वो ये है, एक तो पत्रक बनाना, पत्रक छपाना, पत्रक बांटना, फिर ये थूकने का वियान, फिर स्कूल कॉलेज जाने का, मंदर जाने का, मठो में जाने का, जहां भी संबभवो, वहां जाने का, ठीक ह सब्सक्राइब कर लेंगे पता अभी आपने कहा कि रेल में और डिफेंस में सब बैन है अभी हम यहां पर आये तो पैंटरी में बेशते हैं नहीं रेल मंतराले की कैंटीन डिफेंस मंतराले की कैंटीन डिफेंस मंतराले माने दिल्ली में जो आफिस है उसमें जो कैंटीन है वहां बहन है लेकिन सबी कैंटीन में नहीं जो नीचे हैं जहां पर मंतरी बैठता है मंतरी के नजदीक हमेशा एक मंतराले में कैंटीन रहती है वह के नियूज है